Hello students, this is our first proper chapter that we are starting with you, I am Vinay sir, okay, हम लोग जो start करेंगे that is scalars and vectors, now why did I choose this chapter, यह chapter क्यों important है, the reason is very simple, आपको physics समझना हो, तो आपको vectors समझना बहुत जरूरी है, Scalars is something जो हम लोग बच्पन से सीखते हा रहे, that is very very simple, so say for example, आप मान जो vegetables खरीदने जाते हो, आप मान जो tomato खरीदने जाते हो, okay, let's say यह सारे यह tomato है, okay, यह इस तरह से you have a heap of tomatoes, okay, and आप यह यहाँ पर खरीदने जाते हो, let's say घर से आपको बोला हुआ है, कि आपको यह 2 kg tomato लेक के आना है, okay, तो आप जाते हो, यहाँ पर जो भी shopkeeper है, आप shopkeeper को कहते हो, कि मुझे 2 kg tomato चाहिए, shopkeeper रैंडम दीए, यहाँ से tomato उठाता है, and he gives it to you, so आपको यह tomato दे देता है, okay, अब आपको घर से phone आता है, कि 2 kg के साथ और 2 kg tomato चाहिए, you need 2 more kg of tomatoes, तो आप shopkeeper को क्या कहते हो आप और 2 kg tomato दे दो, right, आप ऐसा तो नहीं बोलते हो ना, north east direction से 3 दो, northwest direction से 4 दो, फिर south से 2 दो, ऐसा तो कुछ बोलते हो ना, आप बोलते हो कि बस tomato दे दो, and वो भी randomly कहीं से भी pick करता है, अच्छा, वो जब आपको rates देता है, तो आपको ऐसे तो नहीं कहता ना, यार भाई north east के 2 tomatoes है, north east के tomatoes का भाऊ जादा होता है, north west के tomatoes का भाऊ कम होता है, south के tomatoes का भाऊ कुछ और होता है, ऐसा नहीं होता, तो यहाँ पे जब यह सारा जो transaction हो रहा है, आप चीजें खरीत रहे हो, वो जब आपसे पैसे मांग रहा है, तो ऐसे cases में, कहीं पे भी direction is not important, direction does not matter, does not matter, correct अनादर एक्जाम्पल कुट भी लेट से यह आपको और आपको मैं पूछू कि आपका वेट कितना है मानदो आपका वेट है 60 kg तो आप ऐसा तो नहीं कहते ना है और सर वर्टिकल डाइरेक्शन में 60 kg है बट होरिजंटर डाइरेक्शन में 80 kg है ऐसा नहीं कहते ना तो आप ज खरीदने जाते हो तो आप एक चीज़ जो हमेशा कारवाजे से पूछते हो क्या है दाट इस माई देज करेक्ट एवरेज कितना देती है गाड़ी सुर्ण माई देज जिसको हम दो क्या आवरेज खहते हैं हमान दो कोई कार है जो 15 km पर लीटर का आवरेज देती है एक लीटर पेट्रोज में 15 km तो गाड़ी बेचने मादा आपको कभी ऐसा नहीं कहता ना सर आप नौर्थ में जाओगे तो 15 km मिलेगा बट आप वेस्ट में जाओगे तो यह 18 km मिलेगा आप साउत में जाओगे तो 10 km मिलेगा ऐसा नहीं होता ना average जो होता है वो सारे directions में आप किसी भी direction में जाओ average तो इतना ही रहता है so this again becomes an example of a scalar quantity क्योंकि direction does not matter so all those quantities where direction does not matter direction से कोई फरक नहीं पड़ता उनको हम जो कहता है scalar quantities because direction से फरक नहीं पड़ता तो direction specify हम करते ही नहीं है तो जब आप mass let's say mass आपको लिखना हो तो आप mass is equal to कोई number into kg जगा देते हो ना 5 kg, 10 kg, 3 kg you don't specify direction over here similarly अगर जो आप मांजो दूद खरिदने जाते हो तो आप दूद कैसे आप बोलते हो 2 liter दूद चाहिए, 1 liter दूद चाहिए, 3 liter दूद चाहिए आप यह तो नहीं कहते है ना भई, कि northwest direction में 3 liter दूद चाहिए आप directions तो कभी specify करते नहीं हो so that is why unless आप वास्तु शास्त्र में बहुत ज़ादा बिदिव करते हो कि यह चीज इसी direction से आनी चाहिए वो चीज उसी direction से आनी चाहिए तो अगर जब लोग उस चीज को हटा दे तो normally हम लोग इन सारी चीजों को measure करते हो, we do not consider direction so that is why all these quantities are called as scalar quantities so examples of scalar quantities mass, volume फिर आती है density जसको उसके बाद you have energy power all these are basically scalar quantities यह सारी जो quantities है, यह सारी scalar quantities है work done okay आप इनको, अब scalar quantities what is the advantage of scalar quantities आप directly add कर सकते हो आप directly उनको subtract कर सकते हो जब you don't have to consider directions what I mean is मान लो आप यहां से आप 2 kg tomatoes देते हो and आप इस region से 2 kg tomato देते हो तो total tomatoes that you would have is 2 plus 2, 4 right similarly if you pick 2 kg from here and if you pick 2 kgs from here again the total would be equal to 4 तो you can see that कहीं से भी आप 2, 2 kgs उठाओ total हमेशा 4 kgs ही होगा न direction does not matter so when we talk of scalar quantities scalar quantities को जब आप deal कर रहे हो scalar quantities के साथ जब आप deal कर रहे हो direction से कोई फरक नहीं पड़ता direction does not matter ठीक है but now when we talk of vector quantities vector quantities are the quantities during which या during their understanding या during their analysis direction becomes very very important very important so whenever you want to specify any vector quantity आपके पास हमेशा 2 चीजे होंगी एक तो उसकी value जिसको कहा जाता है magnitude and second one is direction okay now let's say let me give you an example of a vector quantity और जहां पर direction becomes important let's say आप एक cross road पर फस गए हो होता है ना कई बार आप नहीं जगा पर जाते हो आपका map काम नहीं करता ढंग से या map कोई एक direction कहता है तो भी safe side हम लोग रोग के पूछ देता है किसी को so let's say अब गाड़ी से यहां पर आते हो okay and अब आगे तीन possible रास्ता है okay so let's say यहां से 500 km पे let's say you have indoor let's say यहां से 500 km पे okay you have let's say सूरत okay and यहां पे 500 km अगर जो आप जाओगे तो let's say south में कोई एक city consider करते है बेजगां okay and आप यहां पे हो and let's say यह सारे जो है 500 km पे ही है अब मांजो आप यहां पे खड़े रहके एक आदमी से पूछते हो कि भाई मुझे सूरत जाना है तो how should I go about it मांजोगे आपको बस यह कहता है कि आप बस ना 500 km सर चाहते जाओ ma'am please drive for 500 km आप सूरत पहुच जाओगे तब इतने information पे आप निकल जाओगे क्या what would be the next question that you would ask आप यह पूछोगे कि सर आपका answer तो बराबर है 500 km पर यह साइट पे 500 km जाओ यह रोड पे जाओ 500 km या यहाँ पे मैं 500 km जाओ समझ में आ रहा है आपको तो यहाँ पे it is just not enough the number is just not enough number के साथ direction becomes very important in this case okay so direction becomes important so this is one of the examples where direction becomes important तो whenever we want to specify vector quantities vector quantities को specify करने के लिए यह बस number enough नहीं होता number के साथ जो है आपको direction भी specify करना है जैसे if you have a block and मैं आपको बोलो कि मैं इस पे force लगा रहा हूँ तो यह block concert direction में move करेगा तो आपका तुरन question ही आएगा कि sir force है concert direction में अगर जो यह direction में तो ब्लो कैसे जाएगा अगर जो मैं force यह direction में लगा उगा तो यह जो block है यह ऊपर चला जाएगा अगर जो मैं force यह direction में लगा रहा हूँ तो यह जो block है वो यह direction में चला जाएगा So basically what I can say is मैं यह कह सकता हूँ कि in the case of vector quantities the direction becomes very very important, okay so at least now you know the difference, in case of scalar quantities, direction से कोई फरक नहीं पड़ता, but in case of vector quantities, magnitude के साथ आपको जो direction है वो direction भी हमेशा specify करना पड़ेगा, ठीक है तो now the question is अब हम लोग छोटी छोटी निटी ग्रिटीज पे जाता है, आपको एक basic idea आ चुकी है so now we will go on to the small things, okay, अब आपको ये कि आप किसी भी vector को represent कैसे करोगे, जैसे mass है तो मैंने आपको खाय कि आपको बस number भरना है, जैसे for example 5 kg तो आप बस 5 kg भर दोगे, you don't have to do anything else okay, but in the case of vectors direction becomes very important so आप, let's say if you are applying a force of let's say 10 newtons तो किसी भी vector को represent करने के लिए पहले तो इसके उपर arrow दिखा जाता है so this arrow means this is a vector scalars होते है, scalars के लिए कोई ऐसा arrow नहीं होता, there is no arrow over here but in case of vector, आप हमेशा कोई भी vector हो आप उसके उपर इस तरह से arrow लगाओगे you'll put an arrow, okay arrow हमेशा right hand side की तरफ point करेगा, आप मान्जो की ऐसा है यह object है और इस पर आप force ऐसे दगा रहे हो तो आप यह इसको ऐसे नहीं दिखोगे यह notation हमेशा arrow का ऐसा ही होता है, this is how a vector is represented अप कोई-कोई books में है, vector को represent करने के लिए हम दो bold यह formula, bold font यूज़ करते हैं, bold आपको पता है न, होता है, bold क्या होता है यह इस तरह से अगर जो bold है कोई चीज़ तो it means it is a vector but normally what we will do is we will use only this representation okay, it is easier for us so किसी भी vector को represent करने के लिए उसके उपर एक arrow होना जरूरी है ठीक है, अब मैंने आपको यह कहाए कि vector को represent करने के लिए दो चीज़े specify करनी होंगी अपको magnitude and direction so इस block पे मैं जो force लगा रहा हू that is 10 newtons, तो magnitude तो मुझे पता है, this number becomes the magnitude but अब तक मैंने क्या specify नहीं किया what is it that I have not specified I have not specified the direction so I have to now talk about the directions मुझे directions के बारे में बताना पड़ेगा अगर जो ये force में ये direction में लगा रहा हू so this is east, right ये east है ये west ये north and ये south so अगर जो मैं force इस तरह से लगा रहा हू तो I have to write 10 newtons eastwards ठीक है और towards east मान्जो अगर जो मैं force ऐसे लगा रहा हू okay let's say this is f1 this is f2 तो f2 जो है let's say the magnitude of f2 is 5 newtons for example तो इसका direction उपर की तरफ है ना आप ये block पे force जो f2 लगा रहे हो ये उपर की तरफ लगा रहे हो उपर का direction होता है north so I will write it towards north ठीक है similarly अगर जो for example आप see इस case में ना इस case में इस case में इस case में it is very easy to specify the directions ये एक eastwards था और एक ये northwards था but मानज़ो कि ऐसा कुछ है ये मानज़ो अपमारे directions है east, north, west, south let's say this is northeast, this is southwest ठीक है sorry and यहाँ पे हमने एक object रखा हुआ है अब अब इस तरफ force अगा होगे तो आप कहोगे it is towards east towards west, towards north, towards south towards north east, towards south west ये ठीक है but मानज़ो कि force जो है अगर जो force ऐसे कोई direction में आप लगा रहे है तो अब इस direction को आप क्या कहोगे ये ना ही east है, ये ना ही northeast है तो उसके लिए आपको ये angles पता होना चाहिए ना मानज़ो ये angles है 20 degrees and मानज़ो ये force जो है this is let's say 10 newtons तो पता है आप इस force को कैसे दिखोगे force is 10 newtons and direction is 20 degrees north of east अब force ये east है आप east से उपर वादे direction में लगा रहे होना उपर वादे direction north होता है so 20 degrees north of east okay this is how you will specify it you can see that कोई-कोई cases में इट is very simple east है नौर्थ है तो इट is very simple to specify but in some cases it starts becoming complicated it becomes complicated समझ मैं है ये आपको तो इस ये vectors का representation vectors का analysis उतना simple नहीं होता क्योंकि हर case में ये direction आ जाता है अब direction से क्या-क्या problems आते ही हम लोग थोड़ी दिर के बाद देखेंगे उसके पहले let's look at few simple basic things okay so let's start off first with parallel vectors now parallel vectors जो होता है these are the vectors which point in the same direction इनको हम लोग खेता है parallel vectors so मानलो ये एक force है F1 and मानलो दूसरा vector है acceleration acceleration is also an vector and that's a acceleration vector is in this direction या F2 हम लोग forces ही देते तो it becomes it will become simple for us to discuss few more things okay so now you can see that मैंने एक arrow छोटा बनाया है और दूसरा arrow बडा बनाया है सबसे पहदी चीज़ because both are pointing in the same direction इन दोनों का direction same है हम इनको कहेंगे these are your parallel vectors so parallel vectors are the ones which have got same direction okay now दोनों की lens different है now इसका meaning क्या है अब उपर वादा जो vector है इसकी length छोटी है so this vector has a smaller magnitude so मानलो this is 10 newtons okay तो ये जो बड़ा वादा vector है this is roughly around 3 times this length ये जो length है मैं थोड़ा और extend कर देता हूँ तो आपको believe होगा ये right now this is roughly 3 times of this length तो अगर जो length 3 times है तो we will say that magnitude भी जो है वो 3 times है so 3 into 10 that is 30 newtons okay so basically ये जो आपकी length होती है किसी भी arrow की जो length होती है see vectors को represent करने के लिए ये arrows का use किया जाता है arrows are used are used to represent vectors ठीक है arrows are used to represent vectors ये आया आपको समझ मैं okay now when we talk of vectors the length of the arrow this is the length of the arrow okay so I will write length of the arrow represents the magnitude of the vector vector की value कितनी है it represents the magnitude of the vector okay the length of the arrow represents the magnitude of the vector so if the arrow is bigger तो vector की value जादा है magnitude जादा है if the length of the arrow is small तो इसका मतब magnitude is less to give you an example let's say 2 vectors है okay okay first vector है let me call it as velocity let's say this is velocity vector V1 and second vector is V2 these are parallel vectors because they point in the same direction now हमें ये दिया गया है कि एक vector का magnitude जो है that is 5 meters per second and दूसरे vector का magnitude है that is 20 meters per second अब मुझे ये बताओ कि 5 meters per second कौनसी velocity होगी और 20 meters per second कौनसी velocity होगी now ये जो arrow है ये छोटा है so because this arrow is smaller this represents a smaller vector it represents a smaller magnitude आपका जो smaller magnitude है वो ये है न this is your smaller magnitude so V2 का जो magnitude है that becomes 5 meters per second and V1 का then magnitude होगा 20 meters per second ओक so basically the length of the arrow gives you the indication of the magnitude magnitude जादा है या कम है ये आपको length से पता चलता है okay now the question is how do you write down the magnitude see आप किसी भी vector को न ऐसे नहीं दिख सकते मांजो vector V is 10 units ये incomplete information है क्योंकि यहाँ पे तो आपने बस magnitude ही specify किया है तो आप ये आप ये आप ये इनकम्टीट इन्फॉर्मेशन हो जाएगी तो अगर जब को magnitude represent करना है किसी vector का तो कैसे करोगे तो दो तरीके है आपको जब magnitude दिखना है न तो आप arrow हटा दो तो आप बस इसको ऐसे दिखो 10 units तो इसका meaning ये होता है कि when you don't put arrow it means this is magnitude of vector v of vector v या फिर दूसरा तरीका ये होता है आप ऐसे दिखो 10 units ये जो होते हैं दो lines ये दो lines इसको हम लोग mod कहते हैं आपने 9-10 standard में पढ़ा होगा mod this also represents the magnitude of vector okay so magnitude represent करने के दो तरीके है आईदर आप ये उपर वाला arrow हटा दो या फिर आप उपर वाला arrow रख रहे हो तो just put mod sign over here आप लोगों दें 9-10 में शायद ये इसके बारे में पढ़ा है mod sign जो होता है mod of minus 3 ये आपको क्या देगा plus 3 तो mod हमेशे आपको एक positive number देता है तो उसी तरह से magnitude of any vector is always a positive number of any vector is always a positive number or zero it cannot be negative वो negative नहीं हो सकता मतलब अगर जो किसी ने ऐसे दिखा हुआ है मानलों ये force vector है which is let's say इसका magnitude at 10 newtons and in east direction towards east तो ये अब complete representation हो गया है मैंने magnitude भी दिखा है और मैंने direction भी दिखा है बट अगर जो कोई बस ऐसे दिखता है magnitude अगर जो आपको f का magnitude दिखना हो तो आप कैसे दिखोगे f is simply equal to 10 newtons आप उपर का arrow हटा दोगे या फिर आप इसको ऐसे दिखोगे magnitude आप mod sign के अंदर डाज दोगे this is 10 newtons this is how you will represent अब मानलों कोई और vector है let's say there is a vector x and कोई कहता है कि इसका जो magnitude है that is minus 3 units this is absolutely wrong यह possible ही नहीं है क्योंकि magnitude can never be negative यह negative sign आगई that is not acceptable not acceptable ठीक है so I hope you have understood this that magnitude is always a positive number vector बड़ा है या छोटा है यह हमें कैसे पता चलता है you get to know this depending upon the length of the arrow if the arrow is smaller vector has a smaller magnitude if the arrow is larger vector has a larger magnitude okay and parallel vectors are those vectors which point in the same direction okay अब ना we will talk about how do you relate the two अब दो parallel vectors को किस थरह से relate कर सकते है it is very very simple okay see यह एक vector हुआ let's call this vector as vector a and यह दूसरा vector हुआ this is your vector b okay now if you look at this आप अगर जो b को two times multiply करो okay this is your vector b so if you multiply b by two so two into b क्या होगा see when you multiply a vector by a scalar quantity let me write over here if a vector if a vector is multiplied by a scalar quantity then the direction remains same so then the direction remains same okay the direction remains same but the magnitude changes okay आपका direction same रहता है बट आपका जो magnitude है वो change हो जाता है अब जो आपका magnitude है if you multiply a vector by two times तो आपका magnitude जो हो जाएगा that will become two times अब हमें यह पता है कि magnitude जो होता है वो हमेशा length of the arrow से ही represent किया जाता है so when I multiply a vector by two यह जो length of the arrow है even that will become two times तो अब यह नया vector आपका यह होगा now if you look at vector a and if you look at vector b दोनों की length same है okay and दोनों का direction same है so if two vectors if two vectors have same length and direction when I say same length it means same magnitude so if two vectors have same magnitude and if they point in same direction then such vectors are called equal vectors you have to remember this so two vectors should have same magnitude they should have same direction so they become your equal vectors अच्छा मान्दो magnitude we talk of equal vectors equal vectors are also parallel because they have same direction so equal vectors are also parallel vectors okay सारे parallel vectors equal नहीं होते यह दोनों parallel vectors है बट यह दोनों equal है क्या नहीं ना इसकी दन छोटी है इसकी दन बढ़ी है तो magnitudes are different तो यह equal vectors नहीं हुए यह बस parallel vectors हुए तो सारे parallel vectors are not equal all parallel vectors are not equal vectors are not equal ठीक है you have to remember this but all equal vectors मांजो सारे जो equal vectors है those are parallel because they have same direction so हम लोग यहाँ पे थे हमने यह कहा कि यह दो vectors जो है they have same length so they have same magnitude they have same direction so they are equal तो equal है तो आप इनको normally जैसे दो equal चीजों को लिखते हो वैसे आप यहाँ पे लिख पाओगे so this would be written as a is equal to 2 times b ठीक है so this is how you can write 2 equal vectors उनके बीच में बस equal to sign लगा दो ना वेन वी टॉक अफ a and b उन्जी यह 2 को छोड़ दो बस हम लोग जब a and b की बात करते है तो यह a and b are just parallel vectors यह equal नहीं है ना दोनों की लैंस equal नहीं है so a and b are parallel vectors so if you see over here a and b are parallel vectors यह जो number 2 है यह number 2 is a scalar number it is a scalar quantity ठीक है so I can now write अगर जो दो vector से एक दूसरे को parallel है तो आप इनको इस type के equation में दिख सकते हो so let me write down this equation as a is equal to a constant into b and यह constant जो होता है this is a scalar number any number so you have to remember that 2 parallel vectors can always be written this way okay 2 parallel यह जो relationship है this is 4 parallel vectors is this fine you have to remember this for parallel vectors you can write a is equal to k into b so if you have two vectors जो इस तरह का relationship satisfy कर रहे है तो आप कह सकते हो कि यह दोनो vectors जो होंगे वो parallel होंगे okay let me give you an example let's say okay you have vector x is equal to three times vector y ऐसे अगर जो आपको relationship दी गई है okay now you can see that this is a vector this is a vector and यहाँ पर यह जो number है this is a scalar number एक बस number है यहाँ पर तो in such case I can say vector x and vector y are parallel vectors यह है आपको समझ में अच्छा vector x is equal to three times vector y तो I can write x and three times y are equal vectors so अगर जो आपको कभी भी दो vectors के बीच में इस तरह का एक relationship आ रहा है okay तो you will always say that these two vectors are parallel vectors okay अब जैसे parallel vectors होते है वैसे short में मैं आपको anti-parallel vectors कहता हूँ क्या होगा anti-parallel vectors आप लोग ही बता हूँ correct आपने शाइद सही guess किया है वांजो एक vector यह direction में है दूसरा vector यह direction में है तो इनको हम लोग कहता है anti-parallel vectors they are in opposite direction ठीक है the two vectors are in opposite direction इनको anti-parallel vectors कहा जाता है okay now अगर जो if this direction represents इसको अगर जो हम लोग positive मानते है तो यह जो ultra direction है इसको हमेशा negative माना जाएगा okay so say for example if this vector is written as let's say this is your vector a this is your vector b तो this vector if it is written as let's say plus 10 तो vector b को लिखा जाएगा minus जो भी इसका number है मान जो इसका number है 15 units यह बस minus 15 लिखा जाएगा okay so next lecture में हम लोग इस पर और discuss करेंगे but when we talk of anti-parallel vectors आपको बस यह याद रखना है कि they are in opposite direction and जब आप किसी एक vector को positive मानते हो तो जो दूसरा vector है वो आपके लिए negative हो जाएगा so relationship ऐसे कुछ होनी चाहिए x is equal to minus 2y this number has to be negative so this will represent x and y as anti-parallel vectors ठीक है thank you